तो चलिए हम बात करेंगे जब हमारे इंडोर में कभी-कभी ऐसा आपने देखा होगा और बहुत से लोगों को ये परिशानी होती है कि जब हम मोटर लगाते हैं तो हमारी DC मोटर जो है स्लो गुमती है और जब स्लो गुमने लगती है तो समझ में नहीं आता है कि क्या करें तो कुछ सर्किट उसके लिए अलग से बनाके डालते हैं और सई भी हो जाता है तो ये समस्या अखिर अच्छली उत्पन होती क्यूं है उसको पहले जानेंगे फिर मोटर हमारा कैसे काम करता है उसको जानेंगे तब हम इसका हल आसानी से निकाल सकते हैं ठीक है तो यहां पर देखिए कि जो मोटर का कनक्सन होता है ये वाला तो हमारा इसमें 320 बॉल्ट की सप्लाई आती है ये हमारा ग्राउंड है और ये बी सी सी जो हमारी 15 बॉल्ट होती है और ये फिडबाइक की है और ये भी एस जिसमें रेगुलेट बॉल्टेज आता है तो कभी कभी क्या होता है कि ये जो बॉल्टेज होता है ये ये यमसी उसे जो बॉल्टेज बनाने जो बना करके भेजा जाता है और ये इस तरफ कैपलर से जो पास कराते हैं तो यहां पे आकर कि वो सप्लाई कम से कम साथ बोल्ट तक वैरी करती है तो हमारी मोटर उतने में फुल स्वीट से चलने लगेगी लेकिन यहाँ पे कुछ अलग ढंग से होने लगता है उस समय तो वो धाई बोल्ट पे जाकर कि या तीन बोल्ट पे जाकर रुप जाती है उससे उपर बोल्टेज बढ़ेगा ही नहीं तो सबसे पहले आपको सरकिट में खराबी क्या है क्या नहीं है तो उसको जानने के लिए यह जो फीड़बैक की वायर है इस वायर को निकाल देना होगा आनि इसे डिसकनेक्ट करना होगा और फिर मोटर लगा करके स्टार्ट करेंगे तो और इसे बोल्टेज को आप देखेंगे भी चेक भी करेंगे साथ में ग्राउंड के साथ में इसे चेक करेंगे तो देखना यह होगा कि क्या बोल्टेज बहरी कर रहा है और कितने बोल्ट तक जा रहा है क्योंकि अब भी फिडबैक जब भी नहीं मिलेगा तो IC का काम होगा बोल्टेज को बढ़ाते जाना बढ़ाते जाना अगर वो बोल्टिज 7 बोल्ट तक आता है या 5 बोल्ट तक आता है फिर वापस 0 होता है और फिर वापस बढ़ता है तो यह मान के चलिए कि आपका सर्किट अनि MCU के तरफ से बिल्कुल परफेक्ट है आउट वाला भी हिस्सा सही है प्रॉब्लम है अब फिडबैक का तो फिड स्यू के अंदर प्रोग्राम है वो मिस हो गया है मिस होने का मतलब कि अगर जो ये हमारी मोटर एक चक्कर में एक चक्कर अगर यह घुमती है तो 12 पल्स देती है तो मानने दें हैं कि 100 चककर इसको घुमने के लिए बनाया गया है तो 1200 चक्कर हुगा और एक मिनट में 1200 चक्कर और 1200 पल्स ब्लिंक होगी लेकिन यह सर्किट जो है जब फेल होती है तो यह सर्किट उसको ज़्यादा समझ लेती है तो यह फिर मोटर की स्पीट स्लो रखती है और यहां से आप कितना भी कोशिस करेंगे बढ़ाने के लिए जैसे ही इस बोल्टेज को आप बढ़ा करके आनि अर्जेस्टमेंट करेंगे तो यह बढ़ेगा तब तक फिर यमस्यू को ज़्यादा टरंस मिलेंगे वो बोल्टेज को कम करा देगी यानि एक अपने उसी बोल्टेज पे रखेगी ऐसा भी नहीं है कि आपने यहाँ अलग से बोल्टेज बना करके दे दिया और चलती रहेगी नहीं चलेगी क्यों कि फिर यह आईसी जितने बोल्टेज पे चाहती है जिस स्पीड पे रखना वो स्पीड जब इसको मिलेगा ही नहीं तो यह फिर एरर कर देगी आउट्पुट भी नहीं देगी एरर सो करेगी या उसी में लेके घुमती रहेगी कोई जबाब नहीं देगी अन्य सब बुलेट बुलेट काम चलने लगेगा तो अब यहाँ पे क्या करते हैं कि मोटर की स्पीड को अगर बढ़ाना है तो जहां यह एक चक्कर में छे पल्स देती हैं बारा पल्स दे रही है इसको हम ऐसा सिट करें कि यह छे देने लगे यानि एक चकर में यह छे पल्स ही आउट कर सके तो उसके लिए क्या करना होगा उसके लिए यह करना होगा अभी हमको इस PCV में अब आपको यह सोचना होता यह होती है टेक्निक और इसे आप समझ गये तो समझ लिजे कि बहुत कुछ आप आसानी से समझ जाएंगे और इसे बोलते हैं क्रियेटिव करना ठीक है तो चलिए अब हम इसको साइट करते हैं और हम अब बात करते हैं डाइग्राम पे तो यहाँ पे जो मोटर लगाया हूँ अब देख लीजिए यह पैनासोनिक की है ठीक है और इस पैनासोनिक की मोटर से जो निकलने वाली फिटबैक होती है यह निगेटिव फलो होती है इसके अंदर से निगेटिव पल्स निगलती है जब टर्न सोता है तो इसमें से निगेटिव निकलता है तो मैंने यहाँ पे एक 10K की रेजिस्टेंस लगा दिया है इसके साथ में और इसको जो है पॉजिटिव के साथ में कनेक्ट कर दिया है और यहाँ पे देखिए तो 15 वोल्ट और 14 वोल्ट मैंने दे दिया है यहाँ पे अब मैं टर्न करता हूँ इस मोटर को तो आप कमाऊंगा ठीक है यह हो गया एक चक्कर पूरा घूमने में 12 बार यह ब्लिंक करती है अब हमें इसे अगर जो रोकना है सही अगर जो करना है यानि 6 दिखाना है 12 टन्स को यानि एक चक्कर में सिर्फ 6 दिखाना है तो क्या करना पड़ेगा तो हमें कुछ ऐसा सोचना होगा कि इसमें से एक एक पल्स निकल जाए अब इसके लिए ऐसे तो निकलेगा नहीं रजिस्टेंस कल्कुलेशन से तो निकलेगा नहीं तो इसके लिए अब हमें दूसरी टेखनीक लगानी पड़ती है वो टेखनीक क्या है तो उसे समझते हैं तो इसको समझने के लिए हम यहाँ पे एक IC लगाएंगे तो कैसा रहेगा उस पहले समझ लेते हैं जैसे हम मान लेते हैं कि हमारे पास कोई ऐसा सिस्टम मिल जाए कि हम इसमें पॉल्स देते हैं एक बार देते हैं तो हमारा यहाँ पे एक बल्ब जलता है जब हम दूसरी बार पल्स देंगे तो ये बंद हो करके ये बंद हो जाए ये जलना सुरू हो जाए फिर वापस पल्स देंगे पिर एक पल्स देते हैं तो ये बंद हो करके ये जलना सुरू हो जाए फिर दोबारा एक पल्स देते हैं तो ये बंदो करके ये चालू हो जाए और फिर दोबारा देते हैं तो ये बंदो करके ये चालू हो जाए ये होना चाहिए तो हमारे पास जो CD 40-17 यह ऐसे ही काम करती है तो इसके लिए क्या करना होता है इसमें जो है एक अभी पिन की मैं बात नहीं करूँगा ठीक है अभी मैं पिन की बात नहीं करूँगा क्योंकि अगर पिन की बात करेंगे तो फिर अभी आप क्योंकि उसकी पिन जो है तो प्ड़ा अलग अलग राती है तो मैं यहाँ पे चार ले लेता हूँ और यहाँ पे आपको मैं कुछ इस तरह से कर देता हूँ कुछ समय के लिए मैं मान लेता हूँ कि यहाँ पे 15 बोल्ट की इसको सप्लाई चाहिए तो यहाँ पे हमने 15 बोल्ट की प्लस सप्लाई दे दिया ठीक है और यह है इसमें जो हमें सिगनल देना है ठीक है तो हमारा एक यह एक नमबर यहां से निकला मान लिजिए दूसरा यहां पे है तीसरा यहां पे है चौथा यहां पे है तो फिर यहां से आकर के फिर वापस गिंती सुरू करेगी अब जो यहां से है तो एक, दो, तीन, चार निकलेगी यहां से तो एक बार यह जल गई, ध्यान दीजिए कि जब भी इसमें पल्स हम बिद्देंगे तो पहली पल्स से तो जल जाएगा दूरसरी पल्स से नहीं जलेगा क्योंकि यह आफ रहेगा उस समय यह जलेगा फिर तीसरी से तो यह जलेगा चौती से फिर यह जलेगा फिर पांचमी जब आएगी पल्स तब जाकर कि यह जलेगा तो पांच पल्स रिमूब हो गई तो उस हिसाब से इसमें से तो अभी पांच पल्स रिमूव होने के बाद अब होगा क्या है ये मोटर अगर टर्न मारती है तो इसमें से पहली वाली पे तो जल जाएगा चार उसमें से गायब हो जाएगी यानि यहां से भी गायब हो गया तो इस मोटर की स्पीड बहुत जादा हो जाएगी तो इसमें क्या होता है एक इसमें एक और अलग से एक पिन होती है रिसेट करने के लिए तो इस पीन का काम क्या रहता है कि अगर इसे प्लस के साथ में जोड़ देंगे जहां प्लस के साथ में आपने जोड़ दिया तो ये बिल्कुल जीरो पे आ जाती है ये आगे बढ़ेगी यह नहीं तो इसका काम क्या रहता है कि इसको ला करके हमें दो पल्स रिमूब करनी है तो हम यहां पे इसको जोड़ देंगे तीन नमबर पे अगर हम इस तरह से इसको जोड़ देते हैं इस पिन पे तो यह क्या करेगी वन टू आनि एक पल्स पी ये जलेगी दूसरी पल्स पी ये जलेगी फिर तीसरी पल्स पी ये जलेगी चौती पे फिर ये जलेगी पांचमी पे फिर ये जलेगी तो अब भी देखेंगे कि इसमें 50% डिले हो गया और 50% खा गया अगर यह ऐसे कर देते हैं सिर्फ दो में लेते हैं तो आधा तो निकल गया हमारी एक पल्स सीधर की गायब हो गई एक ही मिलेगी और पहली पल्स मिल जाएगी दूसरी गायब हो गई तीसरी फिर मिलेगी यही पर आने के लिए तो दोनों पर आएगा लेकिन हम इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पर तो 50 यहाँ पर मिलेगा और 50 यहाँ पर मिलेगा दोनों में से हम किसी एक को इस्तेमाल करेंगे आने इसका कनक्सन अगर हम कुछ इस धंग से कर दें कि इस पल्स को यहाँ पर देते हैं यह वाली पर राइट यहां पर कर दिये इस पल्स को अब मोटर को अगर हम टर्न कराते हैं इस तरह से तो 12 पल्स आने वाली है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यार बारा अब ध्यान से देखिए पहली यहां पर आई दूसरी यहां पर तीसरी यहां पर चौती आने आधा 50% हो गया है यह तो कनफर्म हो गया आप और इसे लगा देंगे यहां पर तो यहीं तक गिंती करेगी अगर इसको उठा करके आप यहां पे लगा देते हैं, इस तरह से connect करेंगे, इसे हटा देंगे, अगर हम यहां से इसको disconnect कर देते हैं, और इसके साथ में जोड़ देते हैं, तो यह तीन पल्स देगी, आनि पहला यहां पे, दूसरा यहां पे, तीसरा यहां पे, फिर वापस यहां से, फिर यहां पे और फिर यहां पे, ऐसे देने लगती है, तो CD 47, 47 जो IC है, यह ऐसे ही काम करती है, अब इसका जो है, डाइग्राम पे समझते हैं, और systematic बना करके, तब भी समझ में आएगा, यहां तक तो आपको समझ में आ गया होगा, कि इसका मकसद क्या है, लगाने का में मकसद है, अगर motor की speed बढ़ानी है, तो circuit को बेवकूब बनाना है, अनि उसे घुमा देना है, लेकिन यह कब होगा, जब आप एक बार circuit में से, अनि original हमारी जो circuit है, वहां से इसको remove कर देते हैं, और इस पे जो आने वाला voltage है, वो voltage, 7 बोल्ट तक, 5 बोल्ट तक वैरी क करता है, और इसके बाद भी, अनि जब हम connect कर देते हैं, तो motor slow चलती है, तो उस समय हमें, इस तरह की circuit बना करके लगाना जरूरी है, तो next वीडियो में, आपको मैं यह पूरा practically सामने, एक-एक सामान जोड़ करके दिखा देता हूँ, ठीक है? तो यहां पे आप देखिए, कि मैंने इसमें CD 40-17 लगी है, कुछ connection इस तरह से किया हूँ, ऐसे तो आपको समझ में आएगा नहीं, तो यह diagram पे आप आसानी से समझ लेंगे, ओ भी मैं animation के जरी यह आपको समझा देता हूँ, तो उसकी थोड़ी video देर हो सकती है, लेकिन अच को रोटेट कर रहा हूँ, अब देखिए, तो जो पल्स अभी आ रही थी, आप जितना बार यह पल्स अभी blink कर रही थी, अब भी आप देख सकते हैं, कि यह एक एक करके खिसक रही है, तो इसमें 10 output निकलते हैं, ऐसे, अब यह आप अंदाजा लगा लिजिए, कि अभी मैं एक LED, किसी भी LED को आप ले लिजिए, दस पल्स, आनि नौ पल्स के बाद, दसमी पल्स फिर वापस हमको वहीं पे मिलेगी, यानि, एक बल्ब, किसी एक बल्ब को आप देखिए, उसको आने का टाइमिंग कभी होगा, जब पूरी जल जाएगी, तब ही इसके बाद आएगी यानि, वन बाई वन जलते हुए, आने के बाद, जब उसका वापस नंबर आएगा, तभी वो उस पे आएगी, आनि पल्स आएगी, अगर हम उस LED के अस्थान से जहां से यह निकल लई है, किसी से एक पॉइंट वहां से निकल देते हैं, तो हमारी मोटर अभी एक चक्कर मे सिर्फ एक पल्स देगी, तो यहां पे देखिए, अभी यह पूरा टर्न मार रही है, ठीक है, अभी मैं ऐसा कर दूँगा, कि सिर्फ ऐसे मैं गुमाऊंगा, तो वन टू, वन टू ही सिर्फ सिर्फ दो LED ही जलेगी, या चार पे मैं पहले करता हूँ, या कुछ अलग करके म उस LED से पहले वाली LED जलेगी, ना क्यों वो जलेगी, तो अभी आप दिखाता हूँ, आप देखिए, तो अभी आप देख सकते हैं, कि मैंने यहां पे, जो reset की pin है, वो मला करके यहां पे, पांचवी LED पे रख दिया, नहीं छठी LED पे, तो अभी देखिए, output कहां तक यह देखिए, बस यह return होते जाएगा, यहीं से, ठीक है, अभी मैं इसको निकाल करके, और वापस इसको full play कर देता हूँ, तो चुकि यह के लेडी मैंने निकाल दिया है, तो वहाँ पे जलती हुई नहीं आपको दिखेगी, इसको मैं वापस लगा देता हूँ, तो यहाँ पे देखिए, फिर वापस जलने लगी पूरा, अब मैं चाहता हूँ सिर्फ यह दो एलेडी जले, तो मैं तीसरी वाली point में इस wire को लगा देता हूँ, आनि reset 15 पिन को मैं तीसरी नमबर एलेडी पे लगाँगा, तो सिर्फ दो एलेडी बिंक करेगी, अभी यहा तीन नमबर पे लगा दिया, मैं तीन नमबर इसलिए बोला हूँ, क्योंकि इसमें से output जो होता है, कभी इदर से, कभी इदर से, ऐसे करके है, तो इसके लिए यहाँ पे आपको तकलीफ होने लगेगी, इसके लिए मैं यह LED को करम में लगाया है, तो अभी देखिए मैंने reset 15 नमबर है, उसको मैंने ला करके तीन नमबर इसलिए लगा दिया, तो तीन नमबर पे आउटपुट नहीं जाएगा, वहाँ से जैसे ही positive मिलेगा उसको, वापस reset हो जाएगी, और एक नमबर से फिर चालोगी, अब देखिए मैं यह भी motor को घुमा रहा हूँ, तो एक जली दूसरी जली, एक जली, दूसरी जली, तो अब यह condition हो गई, अब हम इसमें से क्या करेंगे, कि किसी एक लेडी के साथ में, हम जो output है, जो हमारा यह output निकल ला था, इस output को अब हम adjust करके, कैपलर के जरीए, पास कराके, यह signal भेज देंगे, तो अब MCU क्या समझेगा, अब भ हुआ, दो, तीन, चार, पांच, छे, ऐसे करके, तो यह 12 तो यहां जलेगी, लेकिन मिलेगा कैसे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, दोनों मिलाके हुई, एक को हमने निकाल दिया, तो अब हमारे पास बचेगी क्या, छे, आधा तो निकल गया, तो वह वाला output इसको लेक करके, हम कैपलर के जरिए, output को निकाल करके, फिर, माइक्रो कंट्रोलर को दे देते हैं, अब माइक्रो कंट्रोलर को यह समझ में आता है, कि मोटर बहुत स्लो चल लई है, और इसकी speed के लिए, जो voltage भेजना होता है, उसे बढ़ा करके, इक्स्ट्रा कर देगी, और जिसके व